हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आइए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने डिवाइस पे 2024 एक्सेल वर्जन install कर सकते हैं। ये बिल्कुल जेन्युइन है, करेक्ट है। तो इसके लिए वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक आप देखते रहिए, मैं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दूंगा, करेक्ट है। तो आइए चलिए चलते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई सा भी ब्राउजर ओपन करना है। मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपने लिखना है माइक्रोसॉफ्ट डिप्लॉयमेंट, ये देखिएगा नीचे आ गया, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट डिप्लॉयमेंट टूल, ठीक है। आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है। सबसे पहले नंबर पे आप देख सकते हैं download office development tool from official, ठीक है। ये माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो आप इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, ठीक है। आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है। आपके पास ये वाला पेज आ गया। अब आपने डाउनलोड पे क्लिक करना है, ठीक है। ये देखिएगा डाउनलोड हो गया, ठीक है। डायरेक्ट आप फोल्डर में जा सकते हैं। ये देखिएगा डाउनलोड सेक्शन में आ गया। आपने करना क्या है, यहाँ से एक काम कर लीजिएगा, इसको कट भी कर सकते हैं, कॉपी भी कर सकते हैं। कॉपी आपने करना है, डेस्कटॉप पे चले जाना है, ठीक है। आपने दिस पीसी को ओपन करना है, ठीक है। दिस पीसी ये सी ड्राइव है, ठीक है। सी ड्राइव में आपने आना है, ठीक है। सी ड्राइव में आप देखिए, सबसे पहले मेक श्योर कीजिएगा प्रोग्राम फाइल में भी आप चेक कर लीजिएगा, अगर आपके पास एग्जिस्टिंग ऑफिस है तो उसको आप अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, ठीक है। नहीं तो हो सकता है आपको आगे ये प्रॉब्लम आए, ठीक है। आपने करना क्या है, यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट करना है, ठीक है, जिसका नाम होगा Office 2024, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, आपको बिल्कुल यही टाइप करना है, ठीक है। ये आपने टाइप किया, इसको ओपन करते हैं। अब आपने यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। सेटअप फाइल आ गई। अब आपने यहाँ पर क्या करना है, राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इस पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आपने क्लिक किया, एक काम कर लीजिएगा, ओके कर लीजिएगा, क्लिक कर लीजिएगा। ये टर्म्स एंड कंडीशन है, कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आपको ये फाइल कहाँ एक्सट्रैक्ट करनी है, ठीक है। एक काम कर लीजिएगा, दिस पीसी, ठीक है, सी ड्राइव, सी ड्राइव में आपने यही फोल्डर बनाया था, ओके कर दीजिएगा। जैसे ही आपने ओके हिट किया, ये देखिएगा फाइल एक्सट्रैक्टेड सक्सेसफुली, आपने ओके क्लिक करना है, ये देखिएगा फाइल आ गई है, क्लियर है, ठीक है। आपने इतना करना है। फिर आपने आगे क्या करना है, अब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। दोबारा से चलते हैं अपने ब्राउजर पे, ठीक है। ये वाला क्लियर हो गया, ठीक है। जो सेकंड लिंक है जो कि माइक्रोसॉफ्ट का पेज है, ठीक है। आपने एक काम करना है, डाउन में आना है, डाउन में आना है, डाउन में आना है, ठीक है।
बस आपने यहाँ पर रुकना है, ठीक है। ये जो कोड है आपने एक काम करना है, एक्सएमएल कोड को कॉपी करना है, ठीक है। कॉपी किया आपने, सर्च में जाइए, यहाँ पर लिखिए नोटपैड, ठीक है। नोटपैड आपने लिखा और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। अभी बात हो रही है Office 2024 की, ठीक है। आप देख सकते हैं प्रो प्लस 2024, ठीक है, यही install करना है। उसके बाद है विजन प्रो, उसके बाद है प्रोजेक्ट प्रो, ठीक है। आपको ये नहीं चाहिए, एक काम कर लीजिएगा, प्रोडक्ट से लेके एक काम कर लीजिएगा, प्रोडक्ट से लेके प्रोडक्ट आईडी तक डिलीट कर दीजिएगा आप। डिलीट आपने कर लिया, ठीक है। अब आपने क्या करना है, आपने प्रोडक्ट आईडी इंटर यहाँ पर करनी है, ठीक है। इंटर कैसे करनी है, एक काम कर लीजिएगा, उसी पेज में जाते हैं, ठीक है, उस पेज में चले गए, ध्यान से देखिएगा, use K M S to activate, ठीक है। एक्टिवेट करने के लिए आपने एक काम करना है, इस की को आपने कंट्रोल सी से कॉपी करना है, ठीक है। दोबारा से आपने नोटपैड में आना है और यहाँ पर एक काम करना है, इतना सेलेक्ट करना है और कंट्रोल we से पेस्ट करना है, ठीक है। ये काम आपका हो गया, ठीक है। देन उसके बाद आपने सेव एज पे क्लिक करना है, ठीक है। सेव एज पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, ये देखिएगा बाय डिफॉल्ट वहीं पर ले गया है, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, सी ड्राइव, ठीक है, ये आ गया वही फोल्डर, ठीक है। अब यहाँ पर आपने ध्यान देना है, आप किस नाम से ये सेव करना है, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ध्यान से देखते रहिए, ठीक है। आपने एज इट इज उसी नाम से सेव करना है जो नाम मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, ठीक है। आपने यहाँ पर टाइप करना है कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। मेक श्योर कीजिएगा ये स्मॉल में होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर कैपिटल में सी लिख देते हो तो ये वाला जो सेटअप है वो बिल्कुल एरर दे देगा, ठीक है। आपने स्मॉल में लिखना है, ठीक है। ध्यान से नोट कर लीजिएगा, कॉन्फ़िगरेशन लास्ट में आना है डॉट एक्स एम एल, क्या आपने टाइप करना है कॉन्फ़िगरेशन डॉट एक्स एम एल, ठीक है। इतना ही आपने टाइप किया, काम आपका हो गया। देन सेव पे क्लिक करना है, ठीक है। ये फाइल अब क्या हो गई है, सेव हो गई है, ठीक है। इसको देखने के लिए एक काम करता हूं मैं, मैं उसी फोल्डर में जाता हूं, ठीक है। ये वाला फोल्डर था, ठीक है। ये देखिएगा, ये वाली फाइल है, ठीक है। राइट क्लिक कीजिएगा, ओपन कर दीजिएगा, इसको चेक कर लीजिएगा, बिल्कुल सेव हो गई है, ठीक है। अब इसको बंद कर दीजिएगा आप, ठीक है। चलो ठीक है, ये वाला स्टेप भी पूरा हो गया। अब नेक्स्ट क्या करना है आपको, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्या करना है, ये देखिएगा, इसको क्या बोलते हैं, एड्रेस बार, ठीक है। यहां पर आपने टाइप करना है सीएमडी, कमांड प्रॉम्प्ट की विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। आप यहां से भी डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, नहीं तो आप, मैं आपको बता देता हूं, सर्च पे जाना है आपने, यहां पर आपने सीएमडी जैसे ही टाइप करते हैं, ये देखिए कमांड प्रॉम्प्ट आ गया, ठीक है। इसको आपने क्लिक कर देना है, सेम विंडो आ गई। अब आप अच्छे से देखिएगा, पहले वाली विंडो में और इस विंडो में क्या अंतर है। वो वाली विंडो डायरेक्ट आपको उसी एड्रेस पे ले गई थी, यहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट जो सिस्टम में यूजर होगा उस वहां पर ले जाएगा। अब आपको इसी लिंक पे जाने के लिए क्या करना है, अगर जिनको तो कमांड प्रॉम्प्ट की स्क्रिप्ट आती है वो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं तो आप टाइप कर सकते हैं सी डी फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है, इंटर कीजिएगा, सी डी ऑफिस, फोल्डर कौन सा था, यही था, फोल्डर का नाम आपने लिखा। आप देखिएगा सेम विंडो पे आ गए आप। ठीक है, अब आपने क्या करना है यहाँ पर, ठीक है, एक काम कर लीजिएगा, यहाँ पर जाइए आप। ठीक है, अब आपने करना क्या है, ये देखिएगा कंसोल है, आपने इसको कॉपी करना है। ठीक है, कॉपी किया आपने, कमांड पे आना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। ठीक है, क्या करना है, पेस्ट करना है। ठीक है, अपने कीबोर्ड से फिर इंटर हिट कीजिएगा। जैसे ही आप इंटर हिट करते हैं, ये देखिएगा न्यू विंडो ओपन हो जाएगी। अब आपने यस करना है। ठीक है, ये देखिएगा माइक्रोसॉफ्ट डाउनलोड होना शुरू हो गया है। ठीक है, अब ये डिपेंड करेगा आपकी इंटरनेट स्पीड पे। ठीक है, इंटरनेट स्पीड अच्छी होगी तो ये जल्दी डाउनलोड होगा, हो सकता है इसमें कुछ टाइम लगे। ठीक है, तो आइए मैं आपको नेक्स्ट बताता हूं कि ये कैसे शो करेगा। करेक्ट है, आप देख सकते हैं मेरे पास एक ऐसा पॉपअप आ जाएगा। ठीक है, जहां पर ऑफिस 365 डाउनलोड हो रहा है। ठीक है, कुछ समय लगेगा। ठीक है, जैसे कि लास्ट ये एंड हो जाएगा, मैं आपको बताऊंगा। देखिए इस प्रोसेस में माइक्रोसॉफ्ट अब आपका install हो गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं Microsoft 365 and Office application are install on your computer. ठीक है, इसको क्लोज कर दीजिएगा। ठीक है, चेक कर लेते हैं। ठीक है, आपने सर्च में जाना है, आप देख सकते हैं। ठीक है, आपने यहाँ पर टाइप करना है वर्ड। ठीक है, वर्ड एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं या आप एक्सेल भी ओपन कर सकते हैं। ठीक है, मैं एक काम करता हूँ, वर्ड को ओपन करता हूँ। ठीक है, ये देखिएगा ऑफिस LTSC। ठीक है, ऐसा बॉक्स आएगा। ठीक है, यहाँ पर अकाउंट, आपने अकाउंट पे क्लिक करना है। ठीक है, आप देख सकते हैं क्या मैसेज आ रहा है आपके पास, अभी आपका लाइसेंस जो है एक्टिवेट नहीं है। अब आपको करना क्या है, एक काम कीजिएगा, डायरेक्ट से क्रोम ब्राउजर पे जाइए। ठीक है, आपने डाउन करना है। ठीक है, अब आपने करना क्या है, प्रोडक्ट की को install करना है। ठीक है, use M A K to activate, आपने ये वाली की को कॉपी करना है। ठीक है, ध्यान रखिए, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर है जो आपने नोटपैड में की को कॉपी पेस्ट किया था और यहाँ पर आपने एम ए के जहाँ पर लिखा होगा उसको आपने कॉपी करना है। करेक्ट, ये की आपने कंट्रोल सी से कॉपी किया, डायरेक्ट से आपने वर्ड फाइल में आना है। ये देखिएगा यहाँ पर आपने चेंज प्रोडक्ट की को क्लिक करना है। ठीक है, अब आपने जो कॉपी किया होगा कंट्रोल we से यहाँ पर पेस्ट करना है। ठीक है, ये देखिएगा, अब आपने एक्टिवेट पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही आप एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं, ये देखिएगा ऑफिस आपका एक्टिवेट हो गया। ठीक है, अब आपने क्या करना है, वर्ड को क्लोज करना है। एक काम करता हूं, मैं वर्ड को क्लोज कर देता हूं। ठीक है, दोबारा से मैं वर्ड फाइल को ओपन करता हूं। ठीक है, जैसे ही आपने वर्ड फाइल को ओपन किया, दोबारा से अकाउंट पे जाना है। अब क्या है आपके पास ऑप्शन, प्रोडक्ट एक्टिवेटेड। ठीक है, इसको क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। एक्सेल ऐप पे जाइए, ठीक है, एक्सेल को क्लिक कर दीजिएगा आप, ये देखिएगा, ठीक है। ब्लैंक वर्कबुक आपने सेलेक्ट किया, ठीक है, आपने फाइल पे गए, अकाउंट आपने यहाँ पर देखना चाहा, अकाउंट पे आपने क्लिक किया, ठीक है, अकाउंट पे क्लिक कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, प्रोडक्ट एक्टिवेटेड। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आप वीडियो इस टाइम देख रहे हैं, हो सकता है इसका एडमिन कौन है, microsoft है। microsoft हो सकता है कुछ टाइम बाद इसको ट्रायल वर्जन पे एप्लीकेबल कर दे। प्रोडक्ट की मैंने आपको दे दिया है, ये कोई क्रैक वर्जन नहीं है, ठीक है, ना ही आपको कोई डुप्लीकेट दिया जा रहा है, ठीक है। और हो सकता है एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, जैसे कि आप वर्ड या एक्सेल फाइल ओपन करते आपके पास एक पॉपअप आएगा जहां पर बोलेगा आप ये जो की है आप इसको ऑनलाइन एक्टिवेट करना चाहते हैं या ऑफलाइन। ऑनलाइन पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, उसके ब्रैकेट में देखिए रिकमेंड लिखा होगा, ठीक है, उस बॉक्स आ जाएगा, उस पर ओके कर दीजिएगा तो आपका प्रोडक्ट एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। ये वाला जो ऑप्शन है उसको अपनाने के बाद, करेक्ट है, मेरे पास नहीं आया वो वाला ऑप्शन, हो सकता है आपके पास आए, ठीक है। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और एक चीज़ और है, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा और आपका ऑफिस install हो गया और उसको आप यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में यस जरूर लिखना, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, इससे हमें ये लगता है कि ठीक है आपने हमारा वीडियोस देखा है, करेक्ट है, ठीक है। और हो सके ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी सीखने का मौका मिले। मिलते जल्द नेक्स्ट वीडियो में।